हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कटहल की सब्जी। तो कटहल की सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। और कटहल की सब्जी बनाने के लिए मैंने ये हाफ के जी कटहल लिया है और ये मैं बाज़ार से ही कटवा के ले आई थी, तो मुझे घर पे नहीं काटना पड़ा। कटहल की सब्ज़ी में प्याज ज़्यादा पड़ता है, तो इसलिए मैंने चार प्याज काट रखे हैं इसमें, और तीन टमाटर है, और दो तीन ये तेज पत्ता है, और दो लाल मिर्च है, इसमें लौंग और काली मिर्च भी है, दो लौंग है और चार पांच काली मिर्च है। मैंने एक कढ़ाई रख दी है चूल्हे पे, गैस पे। अब मैं इसमें तेल डाल दूँगी, सरसों का तेल डाल रही हूँ मैं। कटहल की सब्ज़ी सरसों के तेल में बहुत अच्छी बनती है। और पहले हम कटहल को ना फ्राई कर देंगे तेल में, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा तेल डाल रही हूँ मैं, क्योंकि कटहल को हमको तेल में फ्राई करके निकालना है इसको। अब तेल थोड़ा थोड़ा देर गर्म हो जाएगा तेल इसमें, तब तलेंगे कटहल को, फ्राई करेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है, तो अब मैं इसको, ये जो ये कटहल है, इनको सबको एक साथ इसमें तेल में तल देंगे, इनको फ्राई कर देंगे इनको एक साथ। अगर हम कटहल को फ्राई कर देंगे तो वो ज़्यादा और ज़्यादा tasty बन जाता है कटहल की सब्ज़ी। कटहल अब सारे फ्राई हो गए, अब मैं इनको एक थाली में निकाल दूंगी। अच्छे से फ्राई हो गए ये, और इनको अच्छे से तेल इनका निकाल के और तब इनको निकालना है थाली में। कटहल जो फ्राई करे थे मैंने इस तेल में, अब मैं उसी तेल में ना ये तड़का भी लगा दूंगी, जो बचा हुआ तेल है ये। पहले सबसे पहले जीरा डालेंगे इसमें, फिर हम इसमें जो तेज पत्ता, लाल मिर्च और लौंग, काली मिर्च है, इसको भी डाल देंगे।
थोड़ा सा ब्राउन होने देना जीरा को। फिर इसमें मैं जो मैंने ये सिलबट्टे में पीसे हैं, इसमें हरी मिर्च है, लहसुन है, अदरक है, तो मैं इसी में डाल दूंगी इसको तड़के में। ये भी अच्छे से इसको तेल में फ्राई करना है, इसको भूनना है। इसको लगातार चलाते रहना, फिर ये नीचे लग जाएगा। और तब तक चला थोड़ा ब्राउन करना है कि लहसुन है ना, फिर इसके कच्चे की स्मेल आने लग जाती है, तो इसको थोड़ा देर भूनना है, ऐसे ही फ्राई करना है इसको ऐसे। लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये ब्राउन हो गया है, अच्छे से हो गया ब्राउन। तो मैं अब इसमें जो मैंने प्याज काटे थे, और प्याज को थोड़े लंबे लंबे स्लाइस में काटना है, गोल में नहीं काटना है। अब मैं इसी में डाल दूंगी। अब प्याज को भी लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ में इसको अच्छे से भूनना है इसको। प्याज ब्राउन हो गया है अच्छे से, तो अब मैं इसमें टमाटर डाल दूंगी। और टमाटरों के साथ साथ ही हम मसाले भी डाल देंगे इसमें। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दूँगी इसमें, एक चम्मच हल्दी पाउडर, और लाल मिर्च अपने हिसाब से डाल देना क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी पीस रखी है ना इसमें। और नमक भी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हो, कम ज़्यादा। अब इसको एक साथ भून देंगे। अब टमाटर अच्छे से गल जाए इस, इसलिए हम इसके ऊपर ढक्कन रख देंगे और पाँच मिनट के लिए इसको ढक्कन रख के छोड़ देंगे। तो पाँच मिनट के बाद चेक करेंगे इसको कि टमाटर गले हैं कि नहीं गले हैं। तो ढक्कन रख देंगे इसके ऊपर। पाँच मिनट हो गए हैं तो मैं ढक्कन उठा के चेक कर लेती हूँ कि हमारा ये जो ये मसाला है ये पक गया है कि नहीं पका है। तो मसाला अच्छे से पक गया है। तो अब मैं इसमें जो मैंने कटहल फ्राई करके रखे थे, अब कटहल को भी मसाले के साथ में मिला देंगे और इनको अच्छे से मिलाना है एक साथ।
ताकि मसाले के साथ जो ये प्याज का पेस्ट है ना, लहसुन प्याज का, ये टमाटर का, इसके साथ अच्छे से मिल जाए कटहल। अब जो ये कटहल के साथ जो मैंने ये मसाला बना रखा है और ये अच्छे से मैंने इसको मिला दिया है। अब हम इसको ढक्कन लगा के दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे और दस मिनट बाद चेक करेंगे इसको। बीच बीच में भी चेक करते रहेंगे। अब ढक्कन उठा के हम चेक कर लेते हैं, दस मिनट हो गए हैं कि सब्जी बन गई कि नहीं बनी है। और सब्जी बन के पूरी तरह से रेडी हो गई है हमारी कटहल की सब्जी, खाने के लिए पूरी तरह से तैयार हो गई है सब्जी कटहल की। और एक बात और, मैंने इसमें काट के डाले थे टमाटर, आप इसमें पेस्ट बना के भी डाल सकते हो। सब्जी बन के तैयार हो गई। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। अब मैं टेस्ट करने के लिए इसमें निकाल देती हूँ और चेक करते हैं कि कैसे बना है।
गाइस, तो मम्मी ने ये जो कटहल की सब्जी बनाई है, अब मैं इसको टेस्ट कर रही हूँ और ये बहुत अच्छी बनी है।
और अगर आपको ये कटहल की सब्ज़ी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। और हम अगली वीडियो में मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।